स्टार्ट। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी अठारह को हुआ और इनका निधन 18 अगस्त 1945 में हुआ था। स्टॉप। जब इनकी मृत्यु हुई तो ये केवल 48 वर्ष के थे। स्टॉप। वो एक महान भारतीय राष्ट्रवादी नेता थे जिन्होंने ब्रिटिश शासन के खिलाफ भारत की आज़ादी के लिए द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान बड़ी हिम्मत से लड़ा था। स्टॉप। नेताजी 1920 और 1930 के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्वच्छंद भाव कोमा युवा और कोर नेता थे। स्टॉप। वो 1938 में कांग्रेस अध्यक्ष बने, हालाँकि उन्नीस सौ उनचालीस में उन्हें हटा दिया गया था। स्टॉप। नेताजी भारत के एक क्रांतिकारी स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने बहुत संघर्ष किया और एक बड़ी भारतीय आबादी को स्वतंत्रता संघर्ष के लिए प्रेरित किया। स्टॉप। भारतीय इतिहास में सुभाष चंद्र बोस एक सबसे महान व्यक्ति और बहादुर स्वतंत्रता सेनानी थे। स्टॉप। भारत के इतिहास में स्वतंत्रता संघर्ष के लिए दिया गया उनका महान योगदान अविस्मरणीय है। स्टॉप। वो वास्तव में भारत के एक सच्चे बहादुर हीरो थे जिसने अपनी मातृभूमि की खातिर अपना घर और आराम त्याग दिया था। स्टॉप। वो हमेशा हिंसा में भरोसा करते थे और ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता पाने के लिए सैन्य विद्रोह का रास्ता चुना। स्टॉप। उनका जन्म एक समृद्ध हिंदू परिवार में 23 जनवरी अठारह को उड़ीसा के कटक में हुआ था। स्टॉप। उनके पिता जानकी नाथ बोस थे जो एक सफल बैरिस्टर थे और माँ प्रभावती देवी एक गृहिणी थी। स्टॉप। एक बार उन्हें ब्रिटिश प्रिंसिपल के ऊपर हमले में शामिल होने के कारण कलकत्ता प्रेसिडेंसी कॉलेज से निकाल दिया गया था। स्टॉप।
उन्होंने प्रतिभाशाली ढंग से आईसीएस की परीक्षा को पास किया था, लेकिन उसको छोड़कर भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई से जुड़ने के लिए 1921 में असहयोग आंदोलन से जुड़ गए। स्टॉप। नेताजी ने चितरंजन दास के साथ काम किया, जो बंगाल के एक राजनीतिक नेता कोमा शिक्षक और बंगलार कथा नाम के बंगाल साप्ताहिक में पत्रकार थे। स्टॉप। बाद में वो बंगाल कांग्रेस के volunteer commandant comma national college के प्रिंसिपल कोमा कलकत्ता के मेयर और उसके बाद निगम के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किए गए। स्टॉप। अपनी राष्ट्रवादी क्रियाकलापों के लिए उन्हें कई बार जेल जाना पड़ा, लेकिन वो इससे न कभी थके और ना ही निराश हुए। स्टॉप। नेताजी कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुने गए थे, लेकिन कुछ राजनीतिक मतभेदों के चलते गांधी जी के द्वारा उनका विरोध किया गया था। स्टॉप। वो पूर्वी एशिया की तरफ चले गए, जहां भारत को एक स्वतंत्र देश बनाने के लिए उन्होंने अपनी आज़ाद हिंद फौज को तैयार किया। स्टॉप। सुभाष चंद्र बोस पूरे भारत भर में नेताजी के नाम से मशहूर हैं। स्टॉप। वो भारत के एक क्रांतिकारी व्यक्ति थे, जिन्होंने भारत की आज़ादी के लिए बहुत बड़ा योगदान दिया। स्टॉप। तेईस जनवरी अठारह को उड़ीसा में कटक के एक अमीर हिंदू परिवार में इनका जन्म हुआ। स्टॉप। इनके पिता का नाम जानकीनाथ बोस था, जो कटक जिला न्यायालय में एक सरकारी वकील थे और मां का नाम प्रभावती देवी था। स्टॉप। सुभाष ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा कटक में एंग्लो इंडियन स्कूल से ली और कलकत्ता विश्वविद्यालय कोमा स्कॉटिश चर्च कॉलेज से दर्शनशास्त्र में स्नातक की डिग्री प्राप्त की। स्टॉप। वो एक बहादुर और महत्वाकांक्षी भारतीय युवा थे, जिसने सफलतापूर्वक आईसीएस परीक्षा पास होने के बावजूद अपनी मातृभूमि की आज़ादी के लिए देशबंधु चितरंजन दास द्वारा प्रभावित होने के बाद असहयोग आंदोलन से जुड़ गए। स्टॉप।
हमारी आज़ादी के लिए ब्रिटिश शासन के खिलाफ वो लगातार हिंसात्मक आंदोलन में लड़ते रहे। स्टॉप। महात्मा गांधी के साथ कुछ राजनीतिक मतभेदों के कारण 1930 में कांग्रेस के अध्यक्ष होने के बावजूद उन्होंने कांग्रेस को छोड़ दिया। स्टॉप। एक दिन नेताजी ने अपनी खुद की भारतीय राष्ट्रीय शक्तिशाली पार्टी आज़ाद हिंद फौज बनाई, क्योंकि उनका मानना था कि भारत को एक आज़ाद देश बनाने के लिए गांधी जी की अहिंसक नीति सक्षम नहीं है। स्टॉप। अंततः उन्होंने ब्रिटिश शासन से लड़ने के लिए एक बड़ी और शक्तिशाली आज़ाद हिंद फौज बनाई। स्टॉप। वो जर्मनी गए और कुछ भारतीय युद्धबंदियों और वहां रहने वाले भारतीयों की मदद से भारतीय राष्ट्रीय सेना का गठन किया। स्टॉप। हिटलर के द्वारा बहुत निराशा के बाद वो जापान गए और अपनी भारतीय राष्ट्रीय सेना को एक प्रसिद्ध नारा दिया, दिल्ली चलो, जहां पर आज़ाद हिंद फौज और एंग्लो अमेरिकन बलों के बीच एक हिंसक लड़ाई हुई। स्टॉप। दुर्भाग्यवश कोमा नेताजी सहित उन्हें आत्मसमर्पण करना पड़ा। स्टॉप। जल्द ही कोमा टोक्यो के लिए प्लेन में छोड़े गए। हालांकि फार्मोसा के आंतरिक भाग में प्लेन दुर्घटनाग्रस्त हो गया। स्टॉप। ये रिपोर्ट किया गया कि उस प्लेन दुर्घटना में नेताजी की मृत्यु हो गई। स्टॉप। नेताजी का साहसिक कार्य आज भी लाखों भारतीय युवाओं को देश के लिए कुछ कर गुजरने के लिए प्रेरित करता है। स्टॉप।